वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है CSAT preparation के इस यूट्यूब चैनल पर। यह study for civil services by Gyan sir द्वारा संचालित एक फ्री इनिशिएटिव है। इस चैनल के माध्यम से आप किसी भी प्रकार की civil services एग्जाम के CSAT की कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। आज की इस क्लास में हम लोग uppcs 2024 के लिए reasoning के सेक्शन को लेकर आए हुए हैं। इस वीडियो में हम लोग क्लॉक के पार्ट थर्ड को देखेंगे। इससे पहले हम लोगों ने दो वीडियोस डन कर रखे हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, आपको uppcs topic wise reasoning नाम से लिस्ट मिलेगी, जिसमें आप क्लॉक के दो वीडियोस को देख लीजिएगा। देखिए, अभी की जो क्लास चल रही है इसमें हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं, तो क्वेश्चन ऐसे नॉर्मल वर्जन के रखे जा रहे हैं। इसके बाद हम लोग पेपर में आए हुए क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास। अगर आप हमारी टीम के पेड कोर्सेज से जुड़ना चाहते हैं तो ये दिए गए नंबर्स पे आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त ये gyansir का व्हाट्सअप नंबर है, आप यहाँ से व्हाट्सअप के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा application study for civil services install नहीं किया तो प्ले स्टोर से इसको ज़रूर इंस्टॉल कीजिएगा। और टेलीग्राम पर at the rate study for civil services search करके चैनल को ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। जितने भी प्रकार के नोटिफिकेशन अपडेट्स हैं सब आपको यहीं देखने के लिए मिलेंगे। चलिए अब बढ़ते हैं क्लास की ओर। देखिए, इससे पहले हम लोगों ने, अ, 0 डिग्री, 90 डिग्री ये सब निकालना सीख लिया था और बेसिक कैलकुलेशन भी सीख रखे थे। आज की क्लास में हम लोग 180 डिग्री का कोण कब बनता है घड़ी की सुइयों के बीच, इसकी बात करेंगे। देखिए, जब कभी बिना 180 डिग्री की बात करें, आपसे पूछे कि बताइए घड़ी की सुइयों के बीच 180 अंश का कोण कब होगा, तो 180 अंश को ऐसे बोला जा सकता है घड़ी की सुइयां कब एकदम सीधी होंगी, ये भी बोला जा सकता है। देखिए, 180 डिग्री का कोण निकालने का तरीका क्या होगा, इसका ट्रिक क्या होगा, इसके ट्रिक को समझा देते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी टाइम दिया रहेगा, जैसे यहाँ पे 3 और 4 दिया है, है ना, तो आप दिए गए टाइम का अपोजिट, जैसे 3 का अपोजिट निकालेंगे। आपको पहले क्या करना है, पहले आपको लिखना है टाइम का अपोजिट, है ना। अब टाइम का अपोजिट कहाँ से मिलेगा, तो टाइम का अपोजिट निकालने के लिए आपको क्या करना है, उसमें 6 घंटे ऐड करना है। जैसे देखिए 12 है तो 12 का अपोजिट क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा। 1 का अपोजिट 7 हो जाएगा, 2 का अपोजिट 8 रहेगा, 3 के अपोजिट की बात करेंगे तो 6 घंटा जोड़ने पर 9 मिलेगा। इसी प्रकार 4 का अपोजिट हो जाएगा 10 और 5 का अपोजिट 11, ठीक, और 6 का अपोजिट यहाँ पे देखिए 12 हो जाएगा, 7 का फिर से 1 हो जाएगा, 8 का 2 हो जाएगा, 9 का 3 हो जाएगा और दस, 10 का 4 हो जाएगा, 11 का 5 हो जाएगा। ये मतलब इस प्रकार से रिवर्स दोनों तरफ चलेंगे। तो आपको ये अपोजिट वाला पैटर्न क्लियर हो गया, मतलब जो भी टाइम देगा ना उसमें प्लस सिक्स आपको करना है, ठीक है। और अगर समय जैसे 12 से ज़्यादा जाएगा तो आपको घड़ी देखने का पैटर्न पता है, जैसे 13 बोला जाता है तो 13 का मतलब 1 होता है। तो यहाँ से आपने क्या किया, टाइम का अपोजिट निकाल लिया। अब जो भी टाइम का अपोजिट आएगा उसमें आपको मल्टीप्लाई कराना है साठ बटे ग्यारह से, ठीक। आपको क्या करना है, टाइम का अपोजिट into sixty by eleven, है ना। ये करेंगे तो आपको मिनट मिल जाएगा और मिनट मिलने के बाद आप टाइम आराम से निकाल लेंगे। जैसे आपसे क्वेश्चन, अब देखिए ये आपका पूरा कॉन्सेप्ट हो गया। यहाँ पर आप कलर चेंज करते हैं ताकि चीज़ें स्पष्ट रहे। अब आपसे पूछा जा रहा है तीन और चार के बीच कब 180 डिग्री का कोण बनेगा। देखिए तीन बज रहा है, है ना, तीन बज गया। तीन बजने के बाद देखिए अब तीन का अपोजिट क्या है, तीन का अपोजिट नौ है, है ना। लिखेंगे नौ गुणे साठ बटे ग्यारह, नौ गुणे साठ बटे ग्यारह। अब इसको कैलकुलेट करेंगे। देखिए तीन बजकर नौ छः का चौवन, पाँच सौ चालीस बटे ग्यारह, पाँच सौ चालीस बटे ग्यारह। अब इसको कैलकुलेट करना है। अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर ये मिनट जो भी आएगा आप सही कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्टली ऐसे ही याद रख सकते हैं, तीन बजकर पाँच सौ चालीस बटे ग्यारह मिनट पर ऐसी परिस्थिति बनेगी जब एक सौ अस्सी अंश का कोण बनेगा। एकदम एग्जैक्ट कैलकुलेशन करना है तो तीन, देखिए ग्यारह चौका चौवालीस, दस बचेगा, ग्यारह नौ निन्यानवे, फिर अब की बार कितना बचेगा, देखिए यहाँ पर दस बचा था, नौ एक बचेगा, एक बटे ग्यारह, है ना। तो तीन बजकर उनचास से एक बटे ग्यारह मिनट की स्थिति ऐसी होगी जब घड़ी के सुइयों के बीच एक सौ अस्सी डिग्री का कोण निर्मित होगा। चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न ये दिया है, नौ और दस के बीच कब एक सौ अस्सी अंश का कोण बनेगा। नौ और दस की बात किया जा रहा है तो देखिए आप उठाएंगे नौ बजकर, अब नौ का अपोजिट, नौ का अपोजिट कितना होगा, नौ में आप तीन जोड़ेंगे, है ना, तो नौ छः कितना, सॉरी नौ में छः जोड़ेंगे तो नौ छः कितना होता है, पंद्रह, पंद्रह का मतलब तीन, है ना। डायरेक्टली यहाँ से क्लियर हो गया, है ना। तो अब यहाँ पे क्या आप लिखेंगे, देखिए तीन और गुणे साठ बटे ग्यारह, साठ बटे ग्यारह कैलकुलेट करना है। देखिए नौ बजकर एक सौ अस्सी बटे ग्यारह, तो नौ बजकर ग्यारह, देखिए ग्यारह दहा में एक सौ दस हो जाएगा। तो अब डायरेक्टली ऐसे करते हैं, ग्यारह एक का ग्यारह, यहाँ पे सात बचेगा, ग्यारह छः का छाछठ, चार बटे ग्यारह, तो नौ बजकर सोलह से चार बटे ग्यारह मिनट, ये समय ऐसा होगा जब घड़ी के सुइयों के बीच एक सौ अस्सी अंश का कोण बनेगा। तो एक सौ अस्सी अंश अब चाहे जहाँ भी पूछेगा आप आराम से कैलकुलेट कर लेंगे। आपको कितना याद रखना है, देखिए यहाँ पर आप लिखेंगे टाइम का अपोजिट, टाइम का अपोजिट और इंटू में सिक्सटी अपन इलेवन, यहाँ से आपको मिनट मिल जाएगा और जो घंटा दिया रहेगा घंटा आप यहीं से रखेंगे तो क्लियर हो जाएगा। चलिए अब बढ़ते हैं अगले स्लाइड पर। अगला स्लाइड यहाँ पर दिया है मिरर इमेज ऑफ क्लॉक, है ना। अब कई बार प्रश्न में क्या होता है ना, आपसे पूछता है कि बताइए घड़ी में इतना बज रहा है, अब घड़ी को अगर हम शीशे में देखेंगे तो फिर कितना बजता हुआ हमें दिखाई देगा, इसको कहते हैं मिरर इमेज। तो देखिए मिरर इमेज को कैसे कैलकुलेट किया जाएगा इसकी बात करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे ध्यान से समझिएगा। देखिए पहले मिरर इमेज थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं आपके सामने। जैसे इमेजिन करिए आपने ये घड़ी लिया, ठीक, ये आपके सामने घड़ी है, घड़ी में ना यहाँ पे ये वाला तरीका, ठीक है, ये बारह हो गया, ये तीन हो गया, यहाँ पर छः है और यहाँ पर नौ है। देखिए यहाँ पर ये ऐसे बज रहा है, ठीक, ये बजा हुआ है। अब जब इसके सामने आप ऐसे मिरर रखेंगे ना, मिरर रखते क्या होगा, देखिए ये घड़ी है, अब की बार क्या होगा, ये जो सुई है ना, ये सुई आपको ऐसे दिखेगा, ऐसे दिखेगा। यहाँ पर बारह है, तीन है, छः है और नौ है। देखिए जिस घड़ी में आपको यहाँ पर तीन बजता हुआ दिख रहा था, अब उसी घड़ी में आपको यहाँ पर शीशे में कितना दिख रहा है, नौ बजता हुआ दिखाई दे रहा है। तो टाइम चेंज हो चुका है। तो मिरर इमेज निकाला कैसे जाता है, तो इसके लिए आपको एक छोटा सा ट्रिक याद रखना है। जब कभी भी आपके सामने ना एक से ग्यारह की बात करेगा, जैसे एक बज रहा है, दो बज रहा है, तीन बज रहा है, चार बज रहा है, ठीक है, एक से ग्यारह तक की बात करेगा तो आपको दिए गए समय को किससे घटाना है। देखिए एक से ग्यारह की बात रहेगा तो आपको ग्यारह बजकर साठ मिनट है ना, ग्यारह बजकर साठ मिनट से माइनस करना है। या फिर इसी चीज़ को अगर सेकंड के पैटर्न पे देखो देगा तो आप ग्यारह उनसठ उनसठ से माइनस कर लेंगे, है ना। तो ये चीज़ आप याद रख, सॉरी ग्यारह उनसठ साठ से माइनस कर लेंगे, ये तरीका हो जाएगा। अब अगर यही चीज़ें रिवर्स कर दे, ग्यारह से एक का टाइम दे दे, तब आपको ना वहाँ पर तेईस साठ से माइनस करना है। इसका मतलब थोड़ा सा समझाते हैं, फिर क्वेश्चन पे चलते हैं। जैसे ग्यारह साठ का मतलब क्या है, मान लीजिए आपसे मैंने पूछा कि तीन बजकर बीस मिनट का मिरर टाइम क्या होने वाला है। देखिए तीन बीस की बात की गई, ये समय क्या है, एक से ग्यारह के रेंज में है ना, मतलब या ऐसे भी समझ लीजिए ना, ग्यारह बारह अगर इन सब की बात करेगा तब आप पीछे जाएंगे, अन्यथा डायरेक्ट यहाँ पर आएंगे। देखिए <clears throat> तीन बीस की बात पूछ रहे हैं तो ग्यारह साठ से इसको माइनस करेंगे, तीन बीस को, तीन बीस को जब माइनस करेंगे तो साठ से बीस गया चालीस हो जाएगा और ग्यारह से तीन जाएगा तो आठ हो जाएगा। अगर आप मिरर में देखेंगे तो आपको आठ बज करके चालीस मिनट मिलता हुआ प्रतीत होगा। यहीं पर अगर मैंने टाइम ऐसे रख लिया होता, मैं आपसे पूछ लेता बताइए बारह बजकर बीस मिनट इसका मिरर इमेज क्या होगा, तब देखिए बारह बजकर बीस मिनट को आप ग्यारह साठ से माइनस नहीं करेंगे तो आप सीधा क्या करना, तेईस साठ से माइनस कर लेना, तेईस साठ से माइनस करते तो आपको ग्यारह बजकर चालीस मिनट मिलता हुआ प्रतीत होता। तो यहाँ से आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ चुका होगा। अब चलते हैं अपने प्रश्नों की ओर, देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। देखिए आपसे पूछा जा रहा है एक घड़ी में एक चालीस हुए, दर्पण में देखने पर क्या समय प्राप्त होगा, मतलब घड़ी में कितना बजा, एक बजकर चालीस मिनट। अब आपसे पूछा जा रहा है कि बताइए अगर आप इसको मिरर में देखेंगे तो आपको कितना समय मिलेगा। कोई दिक्कत नहीं, देखिए एक चालीस से आप आराम से लिखेंगे ग्यारह साठ और ग्यारह साठ से माइनस कर लेंगे एक चालीस को, तो यहाँ पर आप माइनस करेंगे तो बीस मिलेगा और यहाँ पर कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, तो आपको समय मिलेगा दस बज करके बीस मिनट। तो बहुत ही आसान है, आप सेकंड भर में इसको आराम से कैलकुलेट कर लेंगे, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आएगी। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न दिया एक घड़ी में बारह बजकर पच्चीस मिनट में, अब बताइए दर्पण में देखने पे क्या समय मिलेगा। आप समझिए अगर बारह पच्चीस है, है ना, अगर आप इसको ग्यारह साठ से माइनस करते तब तो समय नेगेटिव मिलता, जो कि होगा ही नहीं, है ना। तो इसके लिए दूसरा तरीका आपको याद रखना है। आपको क्या करना है, तेईस साठ से समय को माइनस करना है, समय कितना हुआ बारह बजकर पच्चीस मिनट। देखिए यहाँ पर आप इसको माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा पैंतीस मिनट और यहाँ पर मिलेगा ग्यारह। तो अगर बारह पच्चीस हो रहा है और आप उसको मिरर में देखेंगे तो ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट बजा हुआ प्रतीत होने वाला है। चलिए आते हैं अगले प्रश्न पर। नेक्स्ट अगला प्रश्न आपके सामने ये है, एक घड़ी में बारह पच्चीस में इसके सामने उनचास दर्पण रखने पर क्या समय प्राप्त होगा। देखिए ये दर्पण से जुड़ा एक अलग तरीके का कॉन्सेप्ट है, तो इसमें भी कोई बहुत बड़ा लॉजिक नहीं, आपको छोटा सा एक पॉइंट याद रखना है। जब कभी भी किसी भी घड़ी के सामने, जैसे क्लॉक है, है ना, ये क्लॉक रहा, अब इस क्लॉक के सामने अगर आप ऑड नंबर में मिरर रखेंगे, मतलब आपने विषम संख्या में दर्पण को रखा है, तो जो समय आपको मिलेगा ये आपको मिलेगा मिरर इमेज, मिरर इमेज मिलेगा। और यहीं पर अगर आप इवन नंबर में मिरर रखेंगे तो आपको नॉर्मल इमेज, नॉर्मल समय मिलेगा। तो बस आपको इतना याद रखना है कि जब कभी भी रखा गया मिरर ऑड होगा, है ना, तो ऑड होने पर आपको क्या करना है, आपको मिरर इमेज निकाल लेना है, मतलब मिरर टाइम निकाल लेना है। और अगर इवन रहेगा तो आपको जो टाइम दिया गया ना, आप सीधा का सीधा वही बोल देंगे, आपको कुछ नहीं करना है, है ना। तो चलिए कैलकुलेट करके देखते हैं, है ना, कि कैसे बनेगा। देखिए बारह पच्चीस हो रहा है, इसके सामने उनचास दर्पण रखा है। उनचास दर्पण का मतलब क्या है, जो मिरर रखा गया है, मिरर क्या है, मिरर आपका ऑड है, है ना। जब मिरर ऑड है तो आपको भी टाइम क्या करना है, मिरर वाला निकालना है। तो देखिए बारह पच्चीस का मिरर टाइम निकालना है तो आप क्या करेंगे, तेईस साठ से इसको माइनस करेंगे, तेईस साठ से माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा ग्यारह पैंतीस, ठीक। आप अगर उनचास शीशा रखेंगे तो आपको ये मिलेगा। अच्छा, इसको भी ना एकदम डिटेल में रट करके नहीं याद करना है, नहीं याद करना है तो याद कैसे हो जाएगा, याद करने का तरीका समझिए। आपने इससे पहले जब मिरर इमेज कैलकुलेट किया था तो एक मिरर के लिए किया था, है ना, हमेशा एक मिरर होगा। जब एक मिरर को कैलकुलेट कर रहे हो तो आपको मिरर इमेज मिल रहा है। इसका मतलब अगर यहाँ पे एक क्या है, एक ऑड नंबर है, तो अगर ऑड रहेगा तो आपको मिरर टाइम निकालना है और ऑड नहीं रहेगा तो मिरर टाइम नहीं निकालना है। अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर दिए, एक घड़ी में एक बजकर पंद्रह मिनट हुए, इसके सामने एक सौ नब्बे दर्पण रखा गया। आप एक सौ नब्बे नहीं एक हज़ार नब्बे दर्पण रख दीजिए, आपको बस खाली ध्यान देना है ऑड और इवन। अगर ऑड मिरर रखा जाएगा तब आप यहाँ पर क्या करेंगे, आप निकालेंगे मिरर टाइम और यही बनेगा आपका आंसर, मिरर टाइम। और अगर इवन दर्पण रखा जाएगा तो आपको कुछ नहीं करना है, जो नॉर्मल टाइम क्वेश्चन में दिया रहेगा वही आपका आंसर बनेगा। यहाँ पर दिया है कि एक बजकर पंद्रह मिनट हो रहा है और इसके सामने एक सौ नब्बे दर्पण रखा है, कोई दिक्कत नहीं, एक सौ नब्बे, दो सौ नब्बे, पाँच सौ नब्बे कुछ भी रख ले, जो आपका टाइम बनेगा एक बजकर पंद्रह मिनट ही होगा। तो जब आप मिरर में देखेंगे ना तब भी आपको एक बजकर पंद्रह मिनट दिखाई देगा। चलिए आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न दिया है यहाँ पर वाटर इमेज ऑफ क्लॉक, है ना। देखिए मिरर इमेज और वाटर इमेज में थोड़ा सा अंतर होता है। अंतर क्या होता है देखिए, जब अगर आप मिरर इमेज की बात करेंगे ना, मिरर में इमेज ऐसे बनता है। देखिए ये बारह था, ये छः था, ये नौ, सॉरी तीन और ये नौ, है ना। यहाँ पर ये सुइयाँ थी। तो जब इसको आप शीशे के सामने रखेंगे ना तो इसमें चेंजिंग इस प्रकार से होगी, है ना, ये सुई ऐसे घूमेगा, है ना। लेकिन अब वाटर इमेज की अगर बात करेंगे ना, वाटर में चीज़ें उल्टा घूमती है। देखिए एक यहाँ पे मान लीजिए टाइम दिए, अब इसके बाद क्या होगा ना, ये घड़ी ऐसे घूमेगा। देखिए आप ऐसे समझो ना, जब कभी भी वाटर इमेज की बात करेगा तो उसको जस्ट क्या करना है, जस्ट उलट देना। देखिए ये जो छः यहाँ पर था, अब छः ऊपर आ जाएगा, बारह जो एकदम ऊपर था बारह नीचे चला जाएगा, ऐसे समझिए। ये चीज़ ऐसे रखी हुई है, है ना, ऐसे रखी हुई है, ठीक है। यहाँ पे मान लीजिए ये ऐसे ये वाला पार्ट है, मैं थोड़ा सा पेंट कर रहा हूँ, ठीक है। अब इसका वाटर इमेज पूछा जा रहा है, तो वाटर इमेज का मतलब पता है, घड़ी ना ये ऐसे उलट जाएगी, ऐसे, ये नीचे चला आएगा। लेकिन यही अगर मिरर इमेज रहता तो मिरर इमेज का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लीजिए ना मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे बना रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए। अब देखिए मिरर इमेज में पता है क्या होगा, ये जो ये वाला पोर्शन है ना ये ऐसे सीधा ही रहेगा, बस खाली ये जो इधर था ये इधर आ जाएगा। तो ये तरीका होता है। तो वाटर इमेज की जब बात करेगा तो आपको समझ में आ गया वाटर इमेज और मिरर इमेज अलग होता है। तो बात करते हैं वाटर इमेज निकालेंगे कैसे। तो वाटर इमेज निकालने का नॉर्मल सा तरीका क्या होने वाला है, देखिए आपको जो भी टाइम दिया रहेगा है ना, वाटर इमेज निकालने के लिए आपको क्या क्या करना है, अठारह बजकर तीस मिनट माइनस टाइम है ना, आप इसको कैलकुलेट करेंगे, यहाँ से आपको वाटर इमेज मिल जाएगा, ठीक। अब कई बार क्या होता है वाटर इमेज में जो आपको क्वेश्चंस दिए रहते हैं ना, उसमें जो ऑप्शन आता है वो ऑप्शन आंसर से मैच नहीं करता। अगर आंसर से मैच कर गया तब तो ठीक है, अगर मैच नहीं किया तो एक घंटा उसमें से आप और माइनस कर लीजिएगा, ठीक है। ये हर कंडीशन में नहीं रहता और जब भी आएगा तो वहाँ पे दिया रहेगा, ठीक। चलिए अब बढ़ते हैं अगले मतलब स्लाइड पर आते हैं, देखते हैं आगे की स्लाइड पर क्या क्वेश्चन दिया गया। देखिए अगले स्लाइड पर यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया है, आठ बजकर बीस मिनट का वाटर इमेज क्या होगा, ठीक है, मतलब टाइम क्या रहा होगा। देखिए आठ बीस की बात कर रहे हैं, आठ बीस में पूछ रहा है कि वाटर इमेज क्या होगा, तो आपको क्या करना है, आपको ना जो समय होगा उसको अठारह तीस से माइनस करना है। अठारह तीस से माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा यहाँ पर दस और यहाँ पर आ, दस, है ना, दस बजकर दस मिनट। या तो ये आपको विकल्प में मिलेगा, अभी मतलब मैंने क्वेश्चन उठाया नहीं है, जब क्वेश्चन उठाएंगे तो दिखाया जाएगा, है ना। या तो विकल्प में ये मिलेगा दस बजकर दस मिनट, अगर ये नहीं मिला तो आपको विकल्प में मिलेगा नौ बजकर दस मिनट, है ना। दोनों का भी नहीं मिलेगा, इसके लिए आप एकदम निश्चिंत रहिए, क्योंकि जब कभी भी एग्जामिनर कोई क्वेश्चन बनाता है तो क्वेश्चन एक विशेष पैटर्न पर होता है, ऐसा रैंडम क्वेश्चन नहीं रहता है, ठीक। तो यहाँ पर आपको ये दो ऑप्शन सही हो सकते हैं, ठीक है। आगे इसका जिक्र किया भी जाएगा अगली क्लास में। देखिए अगर आप इस प्रकार से पूरी तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल CSAT preparation को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और हमारे टीम के पेड कोर्सेज से पढ़ने के लिए आप इन दिए गए किसी भी नंबर से संपर्क कर सकते हैं, ठीक। आप स्टेट पीसेस किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप एक बार जरूर इन नंबर से संपर्क कर लीजिएगा। और R O A R O exam की कंप्लीट तैयारी करने के लिए आपको क्या करना है, आपको study for civil services install करना है। वहाँ पर आपको एकदम सफिशिएंट और बहुत ही कम प्राइस में आर ओ ए आर ओ की कंप्लीट कोर्स मिल जाएगी, उसको परचेस कर लीजिएगा, ठीक। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर लीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लेना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye and thank you.